नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। और ये बिल्कुल मैराथन क्लास आपके सामने है BPSC 142, जिसका EXAM आपका कल होने वाला है। तो थोड़ा सा फोकस करते हैं इस क्लास पे, जो भी आपका डाउट हो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, ये जो क्लास है इससे पहले दो क्लासेस करा चुके हैं अजय सर। वो जो दो क्लासेस है उसमें हमने दिसंबर के अलावा कौन सा पेपर, जून 2023 का पेपर क्या किया यहाँ पर इस्तेमाल किया है। और अब जो ये मैराथन क्लास है, ये जो मैराथन क्लास है इसमें मैं आपको दिसंबर जो 2023 में पेपर हुआ उसका एनालिसिस कराऊंगा। तो इसके प्लेलिस्ट सेक्शन में आपको कम से कम 5 से 6 क्लासेस मिल जाएंगी, वो EXAM के लिए इनफ होने वाली है, उन्हें ही आप ध्यान से कवर करना, ठीक है। महामैराथन है, ऑल इन वन की बात करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करेंगे। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन, 1947 से भारत की विदेश नीति का एक सार आपको यहाँ पर प्रकट करना है। यानी 1947 के बाद भारत ने अपनी विदेश नीति अलग ही लेवल पर बनाई है। तो क्या खास बात रही है भारत की FOREIGN POLICY की? सबसे पहली बात तो आपको पता होना चाहिए FOREIGN POLICY होता क्या है। कोई देश दूसरे देशों के साथ किस प्रकार का व्यवहार करता है ये पता चलता है उसकी FOREIGN POLICY से। और भारत की FOREIGN POLICY के मुख्य बिंदु आपके सामने यहाँ पर हैं, आप इन्हें एक बार पढ़ने की कोशिश कीजिए। डन। अब आपने यहाँ पर कुछ पॉइंट जरूर हाईलाइट किए होंगे। जैसे पहला पॉइंट है गुट निरपेक्षता। पहला पॉइंट क्या है दोस्तों? गुट निरपेक्षता। गुट निरपेक्षता का मतलब ये होता है कि जब दुनिया में शीत युद्ध चल रहा था तो भारत ने क्या किया था, दोनों महाशक्तियों को, चाहे वो कौन हो, अमेरिका हो चाहे वो सोवियत संघ हो, ये बात हम ट्वेल्थ क्लास में पढ़ के आए हैं, ट्वेल्थ की पॉलिटिकल साइंस में ही, कि भारत ने क्या किया था, गुट निरपेक्षता का सहारा लिया था। इसने दोनों गुटों से दूरी बनाई थी और इसने गुट निरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत की थी। गुट निरपेक्ष आंदोलन के संस्थापक देश थे कितने? पांच। पांच संस्थापक देशों में एक रहा आपका कौन? इंडिया। समझ में आया? तो पहली विदेश नीति क्या है भारत की? ये किसी भी सैनिक गुट में शामिल नहीं होता भारत। भारत हमेशा गुट निरपेक्षता का क्या करता है? पालन करता है। दूसरा भारत की विदेश नीति में है पंचशील समझौता। पंचशील समझौता किसके साथ हुआ था? भारत और चीन के साथ हुआ था 1950 में। भारत का समझौता किसके साथ हुआ था? चाइना के साथ हुआ था। इस समझौते की खास बात क्या है? इस समझौते में दोनों देशों ने मिलकर शांतिपूर्ण रहने का, साथ-साथ पारस्परिक सम्मान का और एक दूसरे पर आक्रमण ना करने का, एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप ना करने का और साथ-साथ पारस्परिक लाभ की बात की थी। तो आप कह सकते हैं गुट निरपेक्षता और पंचशील दो ऐसे सिद्धांत हैं जिस पर हमारा क्या टिका हुआ है, आप कह सकते हैं भारत की विदेश नीति का पूरा स्ट्रक्चर टिका हुआ है। समझ में आई कहानी इतनी? आप कहेंगे डन सर, यहां तक कोई भी परेशानी नहीं है। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट जो भारत की विदेश नीति में आपको देखने के लिए मिलेगा, आत्मनिर्भरता, सेल्फ डिपेंडेंसी। आपको पता है भारत हमेशा कोशिश करता है कि आर्थिक विकास का मामला क्यों ना हो और राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला क्यों ना हो, हम आत्मनिर्भर बने रहें। इसके लिए आपने सुना होगा भारत ने एक कार्यक्रम भी चलाया था, make in India. Make in India मतलब भारत के अंदर बनाइए, जो भी चीज़ बाहर से इंपोर्ट की जा रही है उन्हें कहाँ पर बनाया जाना चाहिए, भारत के अंदर बनाया जाना चाहिए। मेक इन इंडिया कार्यक्रम इसी को लेकर था। भारत हमेशा अंतर्राष्ट्रीय शांति चाहता है, भारत हमेशा सुरक्षा चाहता है, यही भारत की विदेश नीति है। इसके लिए भारत हमेशा किसको महत्वपूर्ण मानता है, संयुक्त राष्ट्र संघ को। यूएनओ का नाम आपने सुना होगा। भारत हमेशा यूएनओ के पक्ष में रहता है क्योंकि ये एकमात्र ऐसा संगठन है जो दुनिया में चाहता है क्या अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा। इसलिए भारत कभी भी किसी देश के साथ युद्ध करने से बचता है, लड़ाइयाँ करने से बचता है, बातचीत से समझाने की कोशिश करता है। यही कारण है भारत के युद्ध ना के बराबर हैं। डन दोस्तों। फिर आता है आपका फिफ्थ पॉइंट, विकासशील देशों के साथ सहयोग। भारत हमेशा जो अफ्रीका और कहाँ के एशिया के जो विकासशील देश हैं उनके साथ सहयोग की भावना बनाने की कोशिश करता है, क्योंकि भारत स्वयं एक विकासशील देश है। अब जैसे भारत ने गुटनिरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत की थी तो भारत ने कौन-कौन से देशों के साथ, जैसे आपका इंडोनेशिया है, इंडोनेशिया है, ये दक्षिण पूर्व एशिया के देश हैं। इसके अलावा आपका क्या है, मिस्र है, इजिप्ट जिसे आप कहते हो, है ना। इसके साथ किसके साथ, घाना जो कि साउथ अफ्रीका की एक कंट्री है, है ना। इसके साथ यूगोस्लाविया जो कि मध्य एशियाई देश है। तो ये जो देश है इनके साथ भारत ने सहयोग किया ताकि सब, आप कह रहे सबका साथ सबका विकास जो वाली बात है, वही चीज़ भारत की हमेशा से रही है। भारत अंतर्राष्ट्रीय सहयोग चाहता है, वो सभी का साथ सबका विकास चाहता है। तो ये कुछ पांच बिंदु हैं जो भारत की विदेश नीति को प्रकट करते हैं। क्लियर दोस्त? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीत युद्ध के बाद जब शीत युद्ध समाप्त हो गया तो भारत ने अपनी विदेश नीति में क्या-क्या चेंजेस किए, चलिए बताइए। तो आपको पता है शीत युद्ध समाप्त हो गया था 1991 में। क्यों समाप्त हो गया था 1991 में? क्योंकि शीत युद्ध दो देशों के बीच था, अमेरिका और सोवियत संघ के बीच। और 1991 में सोवियत संघ क्या हो गया था, समाप्त हो गया था, है ना। ये 15 देशों में बट गया था, आपने पढ़ा होगा इतिहास। तो भारत ने अपनी विदेश नीति को कैसे चेंज किया? उसने इस तरीके से चेंज किया क्योंकि अब गुट निरपेक्षता का कोई मतलब तो बनता नहीं है, क्योंकि अब गुट ही नहीं थे दुनिया में दो, अब तो केवल एक ध्रुवीय विश्व बन चुका था, अमेरिका ही सर्वशक्तिमान साबित हो चुका था। तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन से आगे बढ़कर इन्होंने क्या किया, इन्होंने गुटनिरपेक्षता की प्रासंगिकता थोड़ी सी कम करके भारत ने बहुपक्षवाद की बात की। भारत ने कहा मैं उस पक्ष में हूं जहां मेरा हित होगा, जहां भारत का लाभ होगा, अब उस, उस पक्ष में कई बार भारत फैसला देता हुआ दिखाई देता है। तो बहुपक्षवाद की तरफ हम क्या हो गए, शिफ्ट हो गए। हम कहाँ हो गए, बहुपक्षवाद। बहुपक्षवाद मतलब क्या है, पहले हम दोनों गुटों से क्या करते थे, अलग रहना पसंद करते थे। अब हम दोनों गुटों से अपने हित को लेकर संबंध बनाते हुए दिखाई देते हैं। हमारी बात रूस से भी होती है जो कि सोवियत संघ का उत्तराधिकारी माना गया है, हमारी बातचीत अमेरिका से भी होती है। क्लियर? चलिए इसके साथ भारत ने 1991 में जब हमारे देश में नरसिम्हा राव जी की सरकार थी और मनमोहन सिंह कौन थे, हमारे वित्त मंत्री थे मनमोहन सिंह जी, है ना, महान अर्थशास्त्री भी कहा जाता है इनको। तो इनके रहते हुए भारत ने आर्थिक उदारीकरण और वैश्वीकरण किया। उदारीकरण में भारत ने व्यापार पर लगे सभी प्रकार के टैक्सेस हटाए, ये भी क्या है, विदेश नीति का एक तत्व है। और वैश्वीकरण ने भारत ने कहा कि हम पूरी दुनिया का एकीकरण चाहते हैं, भारत चाहता है कि पूरी दुनिया में मैं भी एकीकृत हो जाऊं, है ना, पूरी दुनिया से हमने कहा कि हम चाहेंगे पारस्परिक जुड़ाव। क्लियर। तो ये थी भारत की विदेश नीति। समझ में आई भारत की विदेश नीति में क्या बदलाव आए? गुट निरपेक्षता से हम बहुपक्षवाद की तरफ बढ़ गए, आर्थिक उदारीकरण और वैश्वीकरण हमने अपना लिया। डन। चलिए आगे यदि आप बात करेंगे यहाँ पर तो आप कहेंगे सर पड़ोस प्रथम नीति। तो भारत ने यहाँ पर कौन सी नीति अपनाई? भारत ने यहाँ पर अपनाई पड़ोस प्रथम नीति। पड़ोस प्रथम नीति मतलब भारत ने कहा कि मैं दक्षिण एशिया का देश हूं, तो दक्षिण एशिया और इसके आसपास के जो क्षेत्र हैं दक्षिण पूर्व एशिया, इन देशों के साथ मैं सहयोग करूंगा। यही कारण था कि भारत ने सार्क संगठन की स्थापना में भूमिका निभाई। सार्क संगठन क्या है? दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। यह भी भारत की विदेश नीति का एक हिस्सा है। शीत युद्ध के बाद भारत ने महाशक्तियों के साथ संबंध बनाने स्टार्ट किए। कहा तो ये अमेरिका और सोवियत संघ दोनों से अलग था। आज के समय भारत कोशिश करता है कि दोनों के साथ इसके संबंध क्या हो जाए, बेहतर हो जाए, क्योंकि अब वो जमाना गया जब हम लोगों के क्या करते थे, विरोध करते थे। आज के समय में दोनों सुपर पावर्स हैं और ये सुपर पावर्स महाशक्तियां क्या कर सकती हैं, ये भारत के कई व्यापारों को रोक सकती हैं। यही कारण है कि हमें मजबूरन इनके साथ एक अच्छे संबंध बनाने की अपील करनी पड़ रही है। समझ में आया? साथ साथ भारत अपनी विदेश नीति में अब आतंकवाद की बात करता है कि आतंकवाद का मुकाबला हमें करना पड़ेगा। और हमारे यहाँ आतंकवाद किस तरीके का दिखाई देता है? सीमा पार आतंकवाद, जो क्रॉस बॉर्डर है, जो कि आपको पता है हमारे पड़ोसी देश, नाम मुझे बताने की जरूरत नहीं है, हमारे पड़ोसी देश से सामान्यतः हमारे देश में प्रवेश करता है। उस आतंकवाद के खिलाफ भारत हमेशा लड़ने की कोशिश करता हुआ दिखाई देता है। समझ में आया नहीं आया? प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, जो भी आपके डाउट्स है सब क्लियर होंगे। BPSC 140 जो भी इसका नाम है, 142 है शायद, 142 की क्लास लीजिए, 142 की। जितनी क्लास पढ़ी हुई है वो इनफ होंगे, ध्यान से देखिए उनको। और, और क्लास की ज़्यादा उम्मीद आप ना कीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा पढ़ने से कुछ नहीं होता, लिमिटेड पढ़िए। भारत और रूस के संबंधों की बात करते हैं। आपको पता है भारत और रूस के संबंध जो है वो समय समय पर बदलते रहे हैं। जब सोवियत संघ का हिस्सा होता था 1919 पहले से, 1991 से पहले जब रूस सोवियत संघ का हिस्सा होता था, तब भारत ने रूस से दूरी बनाई। क्यों? क्योंकि भारत किसी भी गुट में शामिल नहीं होना चाहता था। जब 1991 के बाद सोवियत संघ टूट गया और रूस अलग हो गया, तो भारत को लगा कि अब बहुपक्षवाद वाली विचारधारा अपनानी पड़ेगी, अब इन देशों के साथ भी संबंधों को क्या करना पड़ेगा, मजबूत करना पड़ेगा। इतनी बात समझ में आई या नहीं आई? आप कहेंगे डन सर, यहाँ तक परेशानी नहीं है। अब देखिए आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर देखिए सबसे पहला संबंध क्या है, भारत और रूस के बीच में संबंध लंबे समय से रहे हैं और दोस्ताना वाले रहे हैं। 1950 में स्थापित दोनों देशों के बीच संबंधों को विशेष और विशेषाधिकार द्वारा रणनीतिक साझेदारी के रूप में देखा गया। इट मीन्स भारत और रूस के ऐतिहासिक संबंध काफी अच्छे रहे हैं, पॉजिटिव का साइन हम लगा सकते हैं, ठीक है।
राजनीतिक संबंध कैसे हैं? भारत ने हमेशा रूस के साथ अच्छे संबंध बनाने की कोशिश की है। दोनों देश कई अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर, जैसे यूएनओ है, कई अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर क्या करते हैं, एक दूसरे का सहयोग करते हैं, जैसे संयुक्त राष्ट्र संघ है, ब्रिक्स है। अब देखिए जो कश्मीर मुद्दा है, कश्मीर मुद्दा जब भी यूएनओ की सिक्योरिटी काउंसिल में जाता है, सुरक्षा परिषद में जाता है, तो इसके ऊपर जो रसिया है, जो रशिया है वो हमेशा किसका साथ देता है, भारत का, और चाइना हमेशा साथ देता है पाकिस्तान का। तो हम बात कर रहे हैं उस रशिया की जिसने राजनीतिक रूप से हमेशा हमारा क्या किया है, सहयोग किया है, क्योंकि रूस सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य है। रक्षा संबंध किस प्रकार के हैं आपको पता है, भारत रूस से सबसे ज्यादा क्या खरीदता है, हथियार खरीदता है, है ना। आप बताइए कौन कौन से हथियार भारत ने रूस से खरीदे हैं, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। इसके अलावा कई बार दोनों रक्षा सहयोग करते हैं और कई सैन्य अभ्यास रूस के साथ किए जाते हैं। कई प्रकार की जो आप कह सकते हैं आर्मी एक्सरसाइजेस होती हैं वो रूस के साथ की जाती हैं। आर्थिक संबंध बात करें तो दोनों के बीच में द्विपक्षीय व्यापार लगातार बढ़ रहा है, दोनों के बीच में व्यापार होता है। सांस्कृतिक संबंधों की बात करें तो इसे तो आप इस सेंटेंस से समझ सकते हैं कि राज कपूर साहब से लेकर और अमिताभ बच्चन तक रूस में घर घर जाने जाते हैं, सब उन्हें पहचानते हैं, अच्छे से उनकी मूवीज वहां पर प्रचलित थी। ये भी एक संस्कृति का हिस्सा होता है, पार्ट ऑफ कल्चर। ठीक, नेक्स्ट देखिए, भारत और चीन के संबंधों की भी बात करते हैं। भारत और चीन, आपको पता है मधुर संबंध तो बहुत कम ही रहे हैं नॉर्मली, लेकिन इतिहास में यदि बात करें तो ऐतिहासिक संबंधों की यदि बात करें तो भारत और चीन के संबंध प्राचीन काल से रहे हैं। दूसरा, दोनों देशों के बीच सांस्कृतिक और व्यापारिक संबंध रहे हैं, है ना। राजनीतिक और आर्थिक ना होकर कैसे रहे हैं, सांस्कृतिक या फिर व्यापारिक, यानी कल्चर का थोड़ा सा लेन देन आप देख लीजिए, या फिर आप किसका लेन देन देख लीजिए, व्यापार सबसे ज्यादा आप कह सकते हैं। आप देखेंगे हर दूसरे खिलौने पर लिखा होता है मेड इन चाइना, तो वो चीज़ है, व्यापार सबसे ज्यादा यहाँ पर होता है। राजनीतिक संबंध किस प्रकार के हैं? भारत और चीन के बीच में राजनीतिक संबंध कभी-कभी तनावपूर्ण हो जाते हैं। जैसे उन्नीस सौ बासठ का भारत पाकिस्तान भारत चाइना का युद्ध आपको याद ही होगा, ये सीमा विवाद को लेकर हुआ था, है ना, बॉर्डर। अभी आपने सुना होगा कि अभी हाल फिलहाल में जो क्या था, डोकलाम विवाद हो गया था, है ना। डोकलाम विवाद बताइए, डोकलाम कहाँ पर पड़ती है जगह भारत में, है ना, चाइना के साथ था ये विवाद। सीमा विवाद बार बार होता है। भारत और चीन के बीच में लगभग 3500 किलोमीटर की, लगभग 3500 किलोमीटर की जो लंबी विवादित सीमा है, दोनों देशों ने कई दौर की वार्ता की, लेकिन आज भी इसका समाधान नहीं हो पाया। संविधान क्या रहा हूं, समाधान नहीं हो पाया है। क्लियर। आर्थिक संबंध किस प्रकार के हैं? आर्थिक संबंधों में सबसे महत्वपूर्ण आता है व्यापार। मैंने बताया ना, ज्यादातर वस्तुएं चाइना से भारत में चल रही हैं। अब आप शाओमी का फोन देख लीजिए, एमआई का फोन जिसे आप कहते हैं, रियलमी देख लीजिए, ओप्पो जियोनी देख लीजिए, ऑल आर आप कह सकते हैं चाइनीज। फिर आता है सांस्कृतिक संबंध। दोनों के, दोनों देशों के बीच में सांस्कृतिक आदान प्रदान होता रहता है, क्योंकि मैंने आपसे कहा इन दोनों में केवल दो ही चीज देखने के लिए आपको मिलेगी, या तो इन दोनों में आपको सांस्कृतिक संबंध देखने के लिए मिलेंगे, सांस्कृतिक, या फिर आपको व्यापारिक संबंध देखने के लिए मिलेंगे, सांस्कृतिक या फिर व्यापारिक। डन दोस्त, चलिए समझ में आया दोनों के बीच में संबंध क्लियर हुए नहीं हुए? आप कहेंगे डन सर, हमें दोनों के बीच में संबंधों में तो कोई भी विशेष परेशानी देखने के लिए नहीं मिल रही है। अब मेन मेन मुद्दे बता दिए, इन्हें अच्छे से एक्सप्लेन करके ज्यादा सा बना बना के लिखे आना। भारत के सामने प्रमुख पर्यावरणीय चिंताएं कौन-कौन सी हैं? तो आपको पता है आधुनिक विश्व में भारत के सामने कई प्रकार के एनवायरमेंटल इशू हैं। भारत दुनिया में लगभग सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाला देश है और पोल्यूशन वाला भी है, है ना। कारण क्या, पॉपुलेशन है तो पोल्यूशन भी फैलाएगी भाई, इसमें गलती क्या है। वायु प्रदूषण की बात करते हैं। भारत में सबसे बड़ी समस्या है वायु प्रदूषण। क्यों हो रहा है? क्योंकि पॉपुलेशन ज़्यादा है तो फिर ज़्यादा वाहन चलेंगे, ज़्यादा वाहन चलेंगे, ज़्यादा उद्योग स्थापित होंगे, बिजली का इस्तेमाल ज़्यादा होगा। अब आपको पता है बिजली के जो संयंत्र होते हैं उसमें आज भी हम कोयला से सबसे ज़्यादा बिजली उत्पादन करते हैं, है ना। तो कोयला क्या करेगा? प्रदूषण करेगा। वायु प्रदूषण सबसे बड़ी समस्या है भारत में। जल प्रदूषण यानी जो आपको पता है नदियां हैं, झीलें हैं, भूजल है, ये सभी धीरे धीरे शुद्ध तो समाप्त हो रहा है और इसके अंदर आपको अपशिष्ट देखने के लिए मिलेगा। अपशिष्ट मतलब गंदगी, ये भी क्या है भारत की पर्यावरणीय चिंता। फिर आता है मृदा क्षरण। मृदा क्षरण मतलब मिट्टी की जो आप कह सकते हैं उपजाऊ क्षमता है भारत में लगातार कम हो रही है। कारण क्या है? लगातार चराई करना, वनों की कटाई करना और खेती। खेती कैसी करना आपको पता है, रासायनिक जो खेती, हम जो खेती में क्या कर रहे हैं, रसायनों का इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मृदा क्षरण को रोकना पड़ेगा। कचरा प्रबंधन, ये सबसे बड़ी दिक्कत है। भारतीयों के अंदर ही वो व्यवहार नहीं है जहां पर हम कचरे को क्या करें, मैनेज करके चलें। नहीं, हमें कितना सिखाया जाता है कि गीला कूड़ा दूसरे कूड़े के दान में डालिए, है ना, अलग रंग के सूखा कूड़ा हरे वाले में डालिए, लेकिन हम डालते नहीं। हमें केवल डालने से मतलब है वो कोई से भी कूड़ेदान में जाए। तो कचरा प्रबंधन भारत में नहीं है और जलवायु परिवर्तन भारत की नहीं पूरे विश्व की समस्या है। आप ही देख लीजिए इस बार मिनिमम टेम्परेचर कितना है गर्मियों में, मिनिमम 50 डिग्री बना हुआ है, मिनिमम 50 डिग्री टेम्परेचर नॉर्मल बना हुआ है इस बार। तो यही जलवायु परिवर्तन का सबसे बड़ा एग्जाम्पल आपके लिए हो गया। जलवायु परिवर्तन बोले तो एक ऐसी कंडीशन जिसमें विश्व का जो पर्यावरण है वो लगातार चेंज हो रहा है और ये विश्व का पर्यावरण गर्म हो रहा है, चेंज नहीं हो रहा, गर्म हो रहा है। सर्दी बहुत कड़ाके की पड़ती है, गर्मी उससे ज्यादा कड़ाके की पड़ रही है, दैट इज कॉल्ड आपका जलवायु परिवर्तन। नेक्स्ट, भारत और अमेरिका के बीच संबंध। बताइए भारत और अमेरिका के बीच कैसे संबंध है आज के समय में? सबसे पहली बात तो दोनों ही रणनीतिक साझेदार हैं। रणनीतिक साझेदार मतलब, रणनीतिक साझेदार का मतलब यह है कि भारत और अमेरिका 2005 में रणनीतिक साझेदार के रूप में घोषित हुए। इनके जो रिश्ते हैं वो मजबूत हुए। मजबूत क्यों हुए? क्योंकि दोनों लगभग एक जैसी पॉलिसीज पे चल रहे हैं। अब भारत भी धीरे धीरे आप देखेंगे तो पूंजीवाद की तरफ बढ़ रहा है, निजीकरण की तरफ बढ़ रहा है, है ना। क्या कर रहे हैं हम? धीरे धीरे पूंजीवाद की तरफ बढ़ रहे हैं, निजीकरण की तरफ बढ़ रहे हैं। तो ये विचारधारा किसकी थी? ये विचारधारा तो आपको पता है अमेरिका की थी। और जब हम विचारधारा अमेरिका की अपनाएंगे तो रणनीतिक संबंध तो हमारे मजबूत होंगे। रक्षा सहयोग की बात करते हैं। भारत अमेरिका का सबसे बड़ा रक्षा आपूर्ति करता है, आपको पता है, सॉरी अमेरिका भारत का है ना। अमेरिका क्या करता है, सबसे ज्यादा हथियार भारत को देता है, ये सबसे बड़ा सप्लायर हो गया। तुम्हें पता ही है भारत ज्यादातर हथियार रूस से खरीद लेता है, बचे कुछ जो टेक्नोलॉजी के मामले में दूसरे हथियार है वो कहाँ से आते हैं, अमेरिका से आते हैं। साथ साथ आपको पता है अमेरिका के साथ भी भारत के सैनिक कई बार अभ्यास करते हुए पाए गए हैं। इवन जब यूएनओ के, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के शांति सेना अभियान चलते हैं तो वहां पर भी अमेरिका और रूस के सैनिकों के साथ भारत के सैनिक कई बार अभियान पर जाते हैं।
आर्थिक संबंधों की बात करें तो इसका एग्जाम्पल तो आप इसी चीज से ले सकते हैं कि बहुत ज्यादा आप कह सकते हैं अमेरिका भारत में सबसे बड़ा विदेशी निवेशक है, क्योंकि आप देखेंगे गूगल जैसी बड़ी बड़ी कंपनियां उसने भारत में स्टैब्लिश कर दी हैं, है ना। अब आपको पता है दिल्ली के बिल्कुल किनारे पर पड़ने वाला हरियाणा का एक शहर गुरुग्राम, वहां पर इसका हेडक्वार्टर भी बनाया गया है किसका, गूगल का। तो सबसे बड़ा विदेशी निवेशक हमारे पास कौन है, केवल अमेरिका। फिर आता है आपका क्षेत्रीय सुरक्षा। क्षेत्रीय सुरक्षा को लेकर यदि बात करें तो हिंद प्रशांत क्षेत्र में एक स्वतंत्र, खुला और समावेशी व्यवस्था बनाए रखने में रुचि रखता है। दोनों ही देश चाहते हैं कि प्रशांत महासागर में कम से कम भारत का दबदबा हो। वैश्विक मुद्दों की बात करें तो भारत और अमेरिका आतंकवाद को लेकर, जलवायु परिवर्तन को लेकर आपस में एक दूसरे का क्या करते हैं, सहयोग करते हुए पाए गए हैं। ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि कई बार अमेरिका ने भी वो फेस किया है जो भारत ने 26/11 को किया था, है ना, 2008 के आसपास, वही 9/11 2001 के आसपास अमेरिका ने भी फील किया। इसलिए दोनों ही देश आतंकवाद के खिलाफ हैं। क्लियर। 1971 का बांग्लादेश मुक्ति युद्ध या फिर आप कह सकते हैं बांग्लादेश का निर्माण, ये क्वेश्चन एग्जाम में कल आ सकता है। अब इसको करेंगे दोस्तों। डन। समझ में आ रही है क्लास? अच्छी लगी आपको ये क्लास तो अच्छी सी कमेंट करना और ज़्यादा से ज़्यादा इस क्लास को शेयर करना अपने IGNOU के व्हाट्सएप ग्रुप्स में। आप भी हमें अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में क्या कर सकते हैं, शामिल कर सकते हैं ताकि हम बच्चों तक पहुंच बना पाएँ। तो हमारे ऑफिशियल नंबर को आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में ऐड कर सकते हैं। देखिए 1971 का बांग्लादेश मुक्ति युद्ध एक ऐतिहासिक टिप्पणी। 1971 में बांग्लादेश मुक्ति हुई थी। पूछिए क्यों, कैसे हुई थी मुक्ति? आपको पता है बांग्लादेश को पहले क्या कहा जाता था, पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था। क्या कहा जाता था? पूर्वी पाकिस्तान पहले। और अब जो पाकिस्तान है जिसे हम आज के समय पाकिस्तान कहते हैं, उस समय उसे कहते थे पश्चिमी पाकिस्तान। कहते थे नहीं कहते थे? अब ये जो पश्चिमी पाकिस्तान के लोग थे ये पूर्वी पाकिस्तान के लोगों पर जबरन उर्दू भाषा थोपते थे, जबकि यहाँ सबसे ज़्यादा बंगाली भाषा बोली जाती थी, बांग्लादेश वाला क्षेत्र है ये। तो इसी खिलाफ, इसी व्यवस्था के खिलाफ जब पूर्वी पाकिस्तान के लोग खड़े हुए तो उनको दबाया जाने लगा पश्चिमी पाकिस्तान के द्वारा, और भारत ने इसमें उनकी सहायता की। और इसी सहायता के कारण भारत और पाकिस्तान के बीच में 1971 में युद्ध हुआ, जिसमें पाकिस्तानी सैनिकों ने क्या किया, पूर्वी पाकिस्तान के अंदर आत्मसमर्पण कर दिया और पूर्वी पाकिस्तान का नाम चेंज कर कर क्या रख दिया गया, बांग्लादेश रख दिया गया। और इस प्रकार यह युद्ध 25 मार्च 1971 को पाकिस्तानी सेना द्वारा क्या किया गया था, पूर्वी पाकिस्तान में नागरिकों पर किए गए अत्याचार के जवाब में शुरू हुआ था। बिल्कुल सही बात है, जिसके परिणाम स्वरूप लाखों लोगों की हत्या हुई थी। और उसके बाद याद रखना, भारतीय सेना के सामने इंदिरा गांधी जी का समय है ये, जब इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर हुआ करती थी, तो आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान के सैनिकों ने क्या किया था, इस युद्ध में सरेंडर कर दिया था। इसके ऊपर काफी मूवीज भी बनी हैं, आप इसे इसकी कोई भी वीडियो देख सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा युद्ध आखिरकार था क्या।
डन। तो उम्मीद है मेन मेन क्वेश्चंस आपको यहाँ पर समझ में आए हैं। अब जो दो तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं वो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ जो एग्जाम में आपके पूछे जा सकते हैं। देखिए भारत के संबंध, भारत के संबंध किन किन देशों के साथ कल के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं आपके साथ, तो उनको आप थोड़ा सा यहाँ पर नोट कर लेना। पांच संबंध ऐसे हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। एक तो भारत के संबंध रूस के साथ है ना, रूस कह लीजिए या फिर सोवियत संघ कह लीजिए, एक ही बात है। दूसरा आपका भारत के संबंध अमेरिका के साथ, किसके साथ? अमेरिका के साथ। तीसरा भारत के संबंध लैटिन अमेरिका के साथ। लैटिन अमेरिका कौन सी आपको पता ही है, दक्षिण अमेरिका को लैटिन अमेरिका कहते हैं, कहते हैं नहीं कहते हैं, बिल्कुल सही। भारत के संबंध श्रीलंका के साथ भी आपको याद रखने हैं। इनमें से एक संबंध का क्वेश्चन कल जरूर आएगा और एक आपको चीन के साथ भारत के संबंध याद रखने हैं, ठीक है। इसके अलावा भारत की विदेश नीति की विशेषताएं, भारत की विदेश नीति को अच्छे से पढ़ लेना। भारत की विदेश नीति कैसे, दो तरीके से पढ़ना। एक तो भारत की विदेश नीति आप कहेंगे आज़ादी के बाद, आज़ादी के बाद यानी 1947 के बाद, 1947 के बाद का जो पीरियड है इसके प्लस कर लेना, ठीक है। और विदेश नीति शीत युद्ध में, शीत युद्ध के समय भारत की विदेश नीति क्या थी और प्लस में कर लेना उसके बाद भारत की विदेश नीति क्या थी। विदेश नीति से ये क्वेश्चन कल के एग्जाम में छपेगा, है ना। विदेश नीति आज़ादी के बाद भारत ने क्या बनाई, विदेश नीति शीत युद्ध के समय क्या बनाई और शीत युद्ध के बाद क्या बनाई। ये क्वेश्चन और ये रिलेशन का क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है कल के एग्जाम से, यहाँ से सवाल आएगा दोस्तों, ठीक है। तो जय हिंद जय भारत। जैसा कि पीछे हमारा माननीय सम्माननीय तिरंगा लगा हुआ है, तो इस तिरंगे को लेकर दो प्यारे से शब्द आप जरूर कहना और इस क्लास को यहीं ओवर करते हैं। फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट करना। धन्यवाद दोस्तों।